19 मई 1906 महाराष्ट्र के ब्राह्मण परिवार में लड़का पैदा हुआ। इससे पहले परिवार में तीन लड़कों की पैदा होने से कुछ समय के बाद ही मौत हो गई थी। इस अभिशाप को तोड़ने के लिए उसे 12 साल तक की उम्र तक लड़की बनाकर रखने का फैसला लिया गया। नाक छिदवाने के कारण नाम पड़ा नाथूराम। आज कहानी गांधी के अनुयायी से गांधी का हत्यारा बने नाथूराम गोडसे की। करीब 12 साल तक लड़कियों की तरह रहने से नाथूराम चुप रहता। इतना ही नहीं, उसके मन में विरोधी भावनाएं पनपती गईं। बचपन से वो दावा किया करता कि वो देवी देवताओं से बात कर सकता है। एक बार उसने अपनी तथाकथित शक्तियों से बहन मथुरा की रहस्यमयी बीमारी को भी ठीक कर दिया। परिवार ने इसे चमत्कार माना और गोडसे ऐसी पूजा में आगे बढ़ता गया। वो एक कमरे के कोने में फर्श को गाय के गोबर से लीपता, फिर कालिख और तेल से हथेली के आकार का चक्र बनाता, दिया जलाकर पूजा करता और कालिख को घूरता। नाथूराम के भाई गोपाल गोडसे अपनी किताब गांधी जी की हत्या और उसके बाद में लिखते हैं,
पूजा के बाद आसपास के लोग उससे अपनी चिंता से संबंधित सवाल पूछते थे और नाथूराम जो भी बोलता, लोग उसे देवी का जवाब मानते।
16 साल की उम्र तक आते आते उसने पूजा पाठ करना बंद कर दिया। उन्नीस सौ उनतीस में उसके पिता उसे लेकर रत्नागिरी शिफ्ट हो गए। ये वो दौर था जब गांधी जी संयुक्त प्रांत यानी आज के यूपी और उत्तराखंड के दौरे पर निकले थे। स्वाधीनता के लिए सभाएं आयोजित की जा रही थीं। रत्नागिरी के कांग्रेस नेता भी सक्रिय हुए तो गोडसे उनके साथ आ गया। उसने भी विरोध सभाओं में हिस्सा लिया। कुछ समय में विरोध सभाओं का नियमित वक्ता बन गया। इस सब के बीच गोडसे की मुलाकात विनायक दामोदर सावरकर से हुई। गोपाल गोडसे के मुताबिक
गोडसे जब सावरकर के संपर्क में आया तब उसकी उम्र 19 साल थी। सावरकर के रत्नागिरी आते ही दोनों में काफी करीबी संबंध हो गए। गोडसे उनकी बातों और उनके व्यक्तित्व से बहुत प्रभावित था।
सावरकर अपने हिंदुत्व के सिद्धांत के साथ लोगों से मिलते। उन्होंने ही गोडसे को किताबें और साहित्य देकर पढ़ने की आदत डलवाई।
नाथूराम सावरकर की किताबें घर लेकर आता और रात में सबको पढ़कर सुनाता।
अप्रैल 1930 में जब गांधी जी ने दांडी मार्च निकालकर नमक कानून तोड़ा और देश में आंदोलन शुरू हो गए, उस वक्त गोडसे परिवार बहुत प्रभावित हुआ। पिता डाक विभाग की नौकरी से रिटायर हुए और परिवार की जिम्मेदारी गोडसे पर आ गई। उसने कई नौकरियों में हाथ आजमाया। अंत में चरितार्थ उद्योग नाम से एक सिलाई की दुकान खोली। साथ साथ राजनीतिक गतिविधियों को जारी रखते हुए संघ में भी शामिल हो गया। नेता नगरी से काम पर असर पड़ने लगा, इसलिए पूना जाकर दोबारा काम शुरू करने का फैसला किया। दिसंबर 1937 में सावरकर हिंदू महासभा के अध्यक्ष बने। 1938 में गोडसे संघ छोड़कर हिंदू महासभा में जुड़ गया। एक आंदोलन के लिए उसे एक साल की जेल भी हुई।
जेल से वापस लौटने के बाद नाथूराम अपने भाई के भरोसे सारा काम छोड़कर राजनीतिक रूप से सक्रिय हो गया। गोडसे ने एक नया संगठन बनाया, नाम दिया हिंदू राष्ट्र दल, जिसे हिंदू महासभा और आरएसएस दोनों का समर्थन प्राप्त था। इस संगठन में उसकी मुलाकात हुई नारायण दत्तात्रेय आप्टे से। 1944 में अपने विचारों को बल देने के लिए गोडसे ने बंद पड़े मराठी अखबार अग्रणी को दोबारा शुरू किया, लेकिन कुछ ही समय में भड़काऊ लेख की वजह से अखबार पर प्रतिबंध लग गया। जुर्माना लगने के बाद भी गोडसे पर कोई असर नहीं पड़ा। उसने अग्रणी अखबार बंद करके हिंदू राष्ट्र नाम से एक नया अखबार निकाला, जिसमें गोडसे संपादक और दत्तात्रेय आप्टे प्रबंधक बने। इसी बीच देश आजाद हुआ और दो टुकड़ों में बंट गया। इस दौरान गोडसे ने लगातार भड़काऊ लेख लिखे। देश के बंटवारे के लिए वो गांधी को जिम्मेदार मानता रहा। यहीं से गोडसे और उसके दोस्त के मन में गांधी हत्या की बात आई। 2 जनवरी 1948 से गांधी की हत्या की प्लानिंग शुरू हो गई। इसमें गोडसे, दत्तात्रेय और मदन लाल पाहवा भी शामिल थे। कई कोशिशों के बाद 30 जनवरी 1948 को शाम 5 बजे बिरला भवन में गोडसे ने गांधी के सीने में 3 गोलियां दागकर उनकी हत्या कर दी। कोर्ट ट्रायल चला और 15 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को उसे फांसी दे दी गई।